Movie narration Hindi presenting Spencer. कहानी की शुरुआत में हमें इंग्लैंड का शाही महल दिखाया जाता है, जिसके बाहर मिलिट्री की गाड़ियां आती हैं। मिलिट्री के लोग सभी गाड़ियों में से बॉक्सेस को निकालते हैं और किचन में रख देते हैं। यहाँ हमें ऐसा लगता है मानो इन बॉक्सेस में कुछ गुप्त सामान रखा गया है। मिलिट्री के लोग बॉक्सेस को किचन में रखकर यहाँ से चले जाते हैं। थोड़ी देर बाद यहाँ पर शेफ की टीम आती है। इन सभी को लीड डेरन कर रहा होता है, क्योंकि डेरन ये डिसाइड करता है कि शाही परिवार के लिए क्या खाना बनाना है। जब ये लोग उन बॉक्सेस को खोलते हैं तब हमें पता चलता है कि इन बॉक्सेस में ताज़ी सब्जियां रखी गई हैं, जिससे शाही परिवार के लिए खाना बनाया जाएगा। दूसरी तरफ हम डायना को देखते हैं, जो कि हमें परेशान दिखाई देती है, क्योंकि वो महल जाने का रास्ता भूल गई होती है। थोड़ी दूर चलने के बाद उसे एक रेस्टोरेंट दिखाई देता है। डायना रेस्टोरेंट को देखकर उसके अंदर चली जाती है। वहाँ पर सभी लोग डायना को देखकर चौंक जाते हैं, क्योंकि डायना पहली बार इस तरह बाहर आई थी। दरअसल शाही परिवार के नियमानुसार परिवार के किसी भी सदस्य को इस तरह आम जनता के बीच में जाना मना होता है। इसके बाद डायना यहाँ से निकल जाती है। इधर महल में कुछ प्रिंस आते हैं, जिसमें चार्ल्स और डायना के दोनों बेटे विलियम और हैरी होते हैं। महल के अंदर ग्रेजरी परिवार के लोगों को वजन चेक करता है कि किस सदस्य का वजन कितना कम या ज़्यादा हुआ है। इधर डायना रास्ता भटक कर सड़क के किनारे खड़ी हो जाती है। तभी यहाँ पर उसे डेरन मिल जाता है। डेरन उसे महल में जाने का बोलता है। तभी डायना की नज़र एक महल पर पड़ती है, जो कि उसके पिता का महल होता है। वहीं महल के आगे उसके पिता का कोट भी टंगा होता है, जिसे डायना ने ही बचपन में यहाँ पर टांगा था। डायना भागकर उस कोट को ले आती है और महल की तरफ रवाना हो जाती है। महल में ग्रेजरी डायना का इंतजार कर रहा होता है, क्योंकि उसे डायना का वजन चेक करना था, लेकिन डायना उसे वजन चेक करवाने से मना कर देती है। तब ग्रेजरी बोलता है कि इस महल की प्रथा है, इस प्रथा के अनुसार तुम्हें वजन चेक करवाना ही होगा। इसके बाद डायना को वजन चेक करवाना ही पड़ता है। तब ग्रेजरी बोलता है कि तुम्हारा थोड़ा सा वजन बढ़ गया है, तुम थोड़ी मोटी हो गई हो। तभी यहाँ पर डायना का बेटा हैरी आ जाता है। हैरी उसे बोलता है कि तुम कहाँ चली गई थी। तब डायना बोलती है कि मैं रास्ता भटक गई थी। हैरी बोलता है कि हमें ठंड लग रही है। तब डायना ग्रेजरी से ठंड से बचने का इंतजाम करने का बोलती है। दरअसल शाही महल में किसी को भी आग जलाकर ठंड को दूर करने की अनुमति नहीं होती। इसके बाद डायना अपने बेटों के साथ ऊपर चली जाती है। यहाँ पर उसे मैगी मिल जाती है। दरअसल मैगी डायना के लिए कपड़े सिलेक्ट करती है। ये डायना की अच्छी दोस्त भी होती है। डायना सिर्फ मैगी से ही खुलकर बात करती है। इसके बाद डायना अपने रूम में चली जाती है। वहाँ पर उसे एक किताब मिलती है, जो कि एक औरत एना बोलन की होती है। दरअसल डायना की कहानी भी एना बोलन की तरह होती है। डायना उस किताब को अपने पिता के कोट को पढ़कर सुनाती है। अगले दिन डायना अपने बच्चों के साथ रूम में बैठी होती है। यहाँ पर सभी लोग क्रिसमस के बारे में डिस्कस कर रहे होते हैं, क्योंकि कुछ दिन बाद क्रिसमस होता है। डायना के बेटे हर साल की तरह क्रिसमस नहीं मनाना चाहते, इस बार वे बाहर क्रिसमस मनाना चाहते हैं। डायना अपने बच्चों को प्रॉमिस करती है कि इस बार वो क्रिसमस अपने तरीके से मनाएंगे। तभी यहाँ पर एक आदमी उन्हें खाने पर बुलाता है। तब डायना एक रूम में हार पहनती है जो कि चार्ल्स ने उसे गिफ्ट किया था। एक नौकरानी डायना से बोलती है कि यार आप पर बहुत जच रहा है। डायना बोलती है कि ऐसा ही एक हार चार्ल्स ने अपनी प्रेमिका को दिया है। इसके बाद डायना उस हार को नौकरानी को दे देती है, लेकिन वो उस हार को लेने से मना कर देती है। तब डायना उस हार को पहनकर खाना खाने के लिए चली जाती है। सभी लोग खाना खाना शुरू कर देते हैं, लेकिन डायना को इस तरह सभी के साथ खाना खाने से एलर्जी होती है। डायना चार्ल्स की तरफ देखती है, लेकिन चार्ल्स उसे देखकर मुंह फेर लेता है। यहाँ पर एलिजाबेथ डायना को घूर रही होती है क्योंकि डायना खाना नहीं खा रही होती है। तभी डायना को एलिजाबेथ के अंदर एना बोलेन दिखाई देती है। ये देखकर डायना को घुटन महसूस होने लगती है। इसी घुटन के कारण वो अपना हार तोड़ देती है। हार के कुछ मोती सूप में गिर जाती है। डायना सूप के साथ उन मोतियों को भी खा जाती है। कुछ देर बाद डायना के पेट में जोर से दर्द होने लगता है। दर्द के कारण डायना भागती हुई वॉशरूम की तरफ जाती है। यहाँ पर डायना के गले में वही हार होता है जो कि अभी उसके गले में था, जिसे डायना ने अभी अभी तोड़ा था। इससे हमें पता चलता है कि अभी जो कुछ भी हुआ वो डायना के दिमाग में चल रहा था। इसके बाद डायना वॉशरूम में जाकर उल्टी कर देती है। कुछ देर बाद डायना को जोरों से भूख लगती है। भूख की वजह से वो खाना खाने के लिए किचन में चली जाती है। भूख की वजह से डायना को जल्दी जल्दी खाना खा रही होती है। तभी यहाँ पर ग्रेजरी आ जाता है। तब डायना उससे बोलती है कि तुम इस महल में आने से पहले क्या करते थे। ग्रेजरी बोलता है कि मैं इस परिवार के सभी सदस्यों पर नज़र रखता हूँ और मैं पहले एक ऑफिसर था। ग्रेजरी आगे बोलता है कि तुम अपने रूम में पर्दे लगाकर रखा करो। एक बार जब तुम अपने रूम में कपड़े बदल रही थी तब एक फोटोग्राफर ने तुम्हारा फोटो खींच लिया था, इसलिए मेरी सलाह है कि आप अपने रूम के पर्दे हमेशा लगा कर रखें। डायना बोलती है कि मुझे इस तरह घुटन महसूस होती है। तभी रात के बारह बज जाते हैं और ग्रेजरी डायना को हैप्पी क्रिसमस बोलकर यहाँ से चला जाता है। ग्रेजरी के यहाँ से जाने के बाद डायना फिर से खाना खाना शुरू कर देती है। खाना खाने के बाद वो रात में महल के बाहर जाती है और वो अपने पिता के महल की ओर जाने लगती है। तभी पीछे से गार्ड आ जाती हैं और वो डायना से पूछती हैं कि आप यहाँ पर क्या कर रही हैं, आपको महल में होना चाहिए। डायना बोलती है कि मुझे अपने पिता के महल के अंदर जाना है। गार्ड बोलते हैं कि हमें इस बारे में महल में इन्फॉर्मेशन देनी होगी। तब डायना उन्हें ऐसा करने से रोकती है और वो महल में वापस चली जाती है। अंदर डायना के दोनों बच्चे सो रहे होते हैं। डायना उन दोनों को जगाती है और क्रिसमस के गिफ्ट देती है। सुबह परिवार के सभी लोगों का फोटोशूट होता है। फोटोशूट के बाद डायना अपने रूम में चली जाती है और मैगी को बुलाती है, लेकिन मैगी की जगह दूसरी नौकरानी आती है। वो बताती है कि मैगी को काम से निकाल दिया गया है। डायना बोलती है कि मुझे सिर्फ मैगी चाहिए और ये बात तुम ग्रेजरी से बोल दो। वो बोलती है कि ग्रेजरी भी इस बारे में कुछ नहीं कर सकते। इसके बाद वो नौकरानी यहाँ से चली जाती है। उसके यहाँ से जाने के बाद डायना चार्ल्स के पास जाती है। वो चार्ल्स से मैगी के बारे में पूछती है। चार्ल्स बोलता है कि मुझे पता चला है कि मैगी तुम्हारे बारे में बुराई कर रही थी, इसी वजह से उसे नौकरी से निकाल दिया गया। डायना बोलती है कि मुझे इस महल के नियमों के अनुसार नहीं जीना है, मुझे इस तरह की घुटन महसूस होती है। चार्ल्स बोलता है कि मैं भी इस तरह नहीं जीना चाहता।
मैं भी इन सभी चीज़ों से आज़ाद होना चाहता हूँ, लेकिन महलों के नियमों के अनुसार मैं ऐसा नहीं कर सकता और तुम्हें भी नियमों का पालन करना चाहिए। आगे चार्ल्स बोलता है कि कल सुबह हम चर्च जाने वाले हैं, तुम वहाँ पर कुछ गड़बड़ मत कर देना। इतना बोलकर वो वहाँ से चला जाता है। अगले दिन सभी लोग चर्च में जाते हैं। प्रार्थना करने के बाद सभी लोगों का फोटो शूट होता है, लेकिन डायना उदास लग रही होती है। इसके बाद सभी लोग वापस महल में आ जाते हैं। महल में सभी लोग टीवी पर एलिजाबेथ का भाषण सुन रहे होते हैं। भाषण खत्म होने के बाद डायना एलिजाबेथ के पास जाती है और वो उसके भाषण की तारीफ करती है। एलिजाबेथ बोलती है कि तुम्हें अपना ख्याल रखना चाहिए क्योंकि शाही परिवार का हर एक सदस्य करेंसी है। इतना बोलकर वो वहाँ से चली जाती है। डायना जब अपने रूम में आती है तब वो देखती है कि रूम के सभी पर्दे पैक कर दिए गए हैं। ये देखने के बाद डायना डेरन के पास जाती है। डायना के यहाँ आते ही डेरन सभी शेफ को यहाँ से जाने का बोलता है। उनके यहाँ से जाने के बाद डायना डेरन से बोलती है कि एलिजाबेथ परिवार के सभी सदस्यों को करेंसी क्यों मानती है। डेरन बोलता है वो इसलिए क्योंकि परिवार का हर सदस्य बहुत कीमती है। डायना बोलती है कि मैं रानी नहीं बनना चाहती, मैं भी आम लोगों की तरह जीना चाहती हूँ। इसके बाद डायना डेरन से वायर कटर लेकर यहाँ से चली जाती है और वो महल के बाहर आकर अकेली बैठ जाती है और एक पक्षी से बात करने लगती है कि मैं भी तुम्हारी तरह आज़ाद होना चाहती हूँ, मैं भी अपनी ज़िंदगी जीना चाहती हूँ। तभी यहाँ पर ग्रेजरी आ जाता है और वो डायना को अपनी ज़िंदगी का एक किस्सा सुनाता है। वो बोलता है कि मैं पहले सैनिक हुआ करता था, मेरा एक दोस्त हमेशा मेरे साथ रहता था। एक लड़ाई में मेरा दोस्त मारा गया, तब मैंने अपने आप को बचाने के लिए अपने दोस्त की लाश का इस्तेमाल किया। इसी तरह हमें भी जीवन में कठिन फैसले लेने पड़ते हैं। तुम्हें भी सब कुछ भूलकर इस महल के नियमों पर ध्यान देना चाहिए क्योंकि यही जिंदगी जीने का आसान तरीका है। अब तुम खाना खाने चलो, महल में सभी लोग तुम्हारा इंतजार कर रहे हैं। ऐसा बोलकर वो यहाँ से चला जाता है। इसके बाद डायना अपने रूम में आ जाती है। यहाँ उसके पास उसकी नौकरानी ड्रेस पहनाने के लिए आती है। डायना उससे बोलती है कि मुझे मास्टरबेट करना है, इसलिए तुम यहाँ से जाओ। इसके बाद वो यहाँ से चली जाती है। दरअसल डायना अकेली रहना चाहती है, उसे सिर्फ मैगी चाहिए। डायना वो ड्रेस पहनकर सभी पर्दों को वायर कटर की मदद से खोल देती है। इसी जल्दबाजी में उस कटर से डायना को चोट लग जाती है और उससे खून निकल आता है। डायना जल्दी से वॉशरूम में जाती है और चोट को साफ करती है। खून अभी भी निकल रहा होता है, इसी वजह से डायना खाना खाने के लिए नहीं आ पाती। रात को डायना वायर कटर को लेकर अपने पिता के महल के पास जाती है। वो महल के सामने लगे वायर को काट देती है और महल के अंदर चली जाती है। अंदर जाने के बाद वो अपने बचपन वाले रूम में जाती है। यहाँ पर डायना बचपन की यादों को देखती है। उसे याद आता है कि वो किस तरह यहाँ पर खिलौनों से खेला करती थी। इसके बाद वो अपने आप को यहाँ से भागता हुआ देखती है, जिसमें वो सारी बंदिशों को तोड़कर अपने आप को आज़ाद पंछी की तरह देखती है। सुबह हम देखते हैं कि डायना अपने रूम में सो रही होती है। मैगी आकर उसे जगाती है। डायना मैगी को देखकर बहुत खुश होती है। इसके बाद डायना मैगी के साथ घूमने के लिए निकल जाती है और वे दोनों एक सुनसान जगह पर बैठकर बातें करने लगती है। डायना उससे बोलती है कि तुमने मेरे बारे में बुरा भला कहा था, मैगी बोलती है कि मैंने ऐसा कुछ नहीं कहा था, मैंने तो सिर्फ इतना ही कहा था कि मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, इसी वजह से मुझे नौकरी से निकाल दिया गया। फिर उन्हें लगा कि मेरे बिना तुम परेशान हो रही हो, तब चार्ल्स ने मुझे वापस बुला लिया। मैगी की बात सुनकर डायना हंसने लगती है। तभी गोली चलने की आवाज़ आती है। डायना वहाँ पर देखने के लिए भागकर जाती है। वहाँ पर वो देखती है कि चार्ल्स सभी लोगों के साथ पंछियों पर निशाना लगा रहा होता है। यहाँ पर डायना के दोनों बेटे भी होते हैं। चार्ल्स उन्हें निशाना लगाना सिखा रहा होता है। डायना बंदूकों के सामने खड़ी हो जाती है। वो चार्ल्स से बोलती है कि दोनों बेटे को मेरे पास भेज दो। चार्ल्स को मजबूरी में दोनों बेटों को डायना के पास भेजना पड़ता है। डायना बच्चों को लेकर महल में जाती है। वहाँ डैरन बोलता है कि क्या मैं रास्ते के लिए खाना पैक कर दूँ? डायना बोलती है कि उसकी कोई ज़रूरत नहीं, अब हम अच्छा वाला खाना खाएंगे। इसके बाद डायना अपने बच्चों के साथ कार में बैठने लगती है। कार में डायना को एक चिट्ठी मिलती है जिसमें लिखा होता है कि डायना, आपसे बहुत सारे लोग बहुत प्यार करते हैं। डायना मुस्कुराती हुई कार में बैठ जाती है। डायना मैगी को बाय बोलकर यहाँ से चली जाती है। रास्ते में सभी को भूख लगती है। तब डायना अपने बच्चों के साथ एक ब्रिज के पास बैठकर खाना खाती है। आज डायना बहुत खुश होती है क्योंकि अब वो आज़ाद हो चुकी है। आज उसके सारे सपने पूरे हो चुके हैं। इसी के साथ ये कहानी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। दोस्तों, आपको हमारी पेशकश कैसी लगी आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। अगर ये वीडियो आपको पसंद आई है तो इसे लाइक करें तथा अपने दोस्तों के साथ शेयर करें। अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए तथा बेल आइकन को दबाकर ऑल का ऑप्शन दबाना ना भूलें। तो दोस्तों, आज के लिए बस इतना ही। मिलते हैं अगली वीडियो में। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।